हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि Kia Seltos का facelift वर्जन ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, जिसमें आपको बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं। अब कंपनी ने कार के साथ क्या-क्या बदलाव किए हैं, क्या-क्या चेंजेस किए हैं as compare to old Seltos, वो आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो अगर आप भी Kia Seltos लेने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके बहुत काम की होने वाली है, क्योंकि आज हम डिटेल्ड कंपैरिजन करने वाले हैं इन दो कार्स का। तो चलिए बिना किसी समय को बर्बाद करते हुए शुरू करते हैं। सबसे पहला डिफरेंस जो आप ऑब्जर्व करेंगे वो है इसके की फॉब में। Old versus new key fob आपके एकदम सामने है, पूरा ही डिजाइन एलिमेंट एकदम बदल दिया है। अब बीच में की बजाय साइड में आपको सारे इसके बटन्स देखने को मिलेंगे दोस्तों। इसमें से आपको कौन सा की फॉब ज्यादा पसंद आया कमेंट्स में जरूर बताइएगा। सेकंड डिफरेंस जो आप नोटिस करेंगे वो इसके हेडलैम्प्स के सेटअप में है। क्राउन ज्वेल लेडी पैटर्न मिलता था, पहले आपको चार मिलते थे, अभी आपको यहाँ पे केवल तीन देखने को मिलते हैं। वहीं नीचे आपको एलईडी इंडिकेटर्स का सेट मिलता है, लेकिन थोड़े से उसमें चेंजेस कर दिए गए हैं। बाकी अभी आपको स्वाइपिंग एलईडी इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं दोस्तों। फॉग लैम्प के सेटअप में भी चेंजेस कर दिए गए हैं, हालांकि है आइस क्यूब फॉग लैम्प ही, लेकिन जहां पहले आपको तीन आइस क्यूब्स मिलते थे वहीं आइस क्यूब्स नए वाले वर्जन में बढ़ा के चार कर दिए गए हैं। नेक्स्ट चेंज आप एलईडी डीआरएल्स में ऑब्जर्व करेंगे। पहले जो आपके डीआरएल्स थे वो आपके बोनेट के जस्ट नीचे रन करते थे, अभी जो डीआरएल्स हैं आपके थोड़े से और नीचे आ गए हैं। बाकी फ्रंट ग्रिल में डिफरेंस देख लीजिए, अब आपको नई वाली ग्रिल एकदम कंप्लीट नए डिजाइन एलिमेंट के साथ देखने को मिलती है दोस्तों। ये ग्रिल अब पहले से आपको थोड़ी सी ज्यादा चौड़ी देखने को मिलेगी। रियर टेल लाइट का सेटअप भी आपको एकदम चेंज कर दिया गया है। पीछे भी आपको स्वाइपिंग एलईडी इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं, साथ ही साथ कनेक्टिंग एलईडी डीआरएल्स ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। नया टेल लाइट का सेटअप आपको कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताइएगा। बाकी जहाँ नीचे रिफ्लेक्टर हुआ करता था वहां पे देख लीजिए, अब आपको रिफ्लेक्टर और एक ब्रेक लाइट कुछ इस तरह से देखने को मिलती है अब। और बम्पर भी एकदम चेंज कर दिया गया है। ओल्ड वर्सेस न्यू एसी के पैनल को देख लीजिए दोस्तों, अब आपको ये एकदम न्यू ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल का पैनल ऑफर किया जाता है, साथ ही साथ डुअल जोन एसी देखने को मिलता है। अब पहले आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के साथ साथ एक 10.25 इंचेस की इंफोटेनमेंट स्क्रीन देखने को मिलती थी। अभी आप देख सकते हो कि इंस्ट्रूमेंट पैनल और इंफोटेनमेंट सिस्टम को दोनों को ज्वाइन कर दिया गया है और दो स्क्रीन है इसमें 10.25 इंचेस की। पहले से काफी बढ़िया इसके लुक्स हो गए हैं दोस्तों। एक बहुत बड़ा और मेजर चेंज जो आपको देखने को मिलेगा वो है इसके पैनारोमिक सनरूफ। पहले छोटी सी सनरूफ देखने को मिलती थी, वहीं अब आपको full size panoramic sunroof offer करी जाती है। कार को लॉक और अनलॉक करते समय भी साउंड जो आता था उसमें भी आपको स्लाइटली थोड़ा सा चेंज देखने को मिलेगा, आप ऑब्जर्व करिए।
इन सारे पॉइंट्स के अलावा अगर आप हायर वेरिएंट्स की तरफ जाते हैं तो उसमें आपको six airbag, TPMS, 360 degree camera और हिल होल्ड कंट्रोल तो पहले से ही देखने को मिलता था। एक मेन एडिशन किया गया है वो है आपका रडार बेस्ड अडास का सिस्टम, जिसके अंदर आपको autonomous emergency braking, adaptive cruise control, lane keep assist, high beam assist जैसे फंक्शन आपको वहां पे देखने को मिलते हैं। ये सारे कंट्रोल्स आपको सेल्टोस के स्टीयरिंग पे देखने को मिलेंगे, लेकिन वो आपके हायर वेरिएंट्स में है। इसके अलावा पहले आपको फ्रंट में दो पार्किंग सेंसर्स मिलते थे, अभी आपको फ्रंट में चार पार्किंग सेंसर्स ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। Last but not the least, आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर पाएंगे कि एकदम न्यू डायमंड कट अलॉयज अब आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों ये थे आपके कुछ major difference between old Seltos and new Seltos. तो अगर आप सेल्टोस खरीदने की सोच रहे हैं तो उम्मीद करता हूँ कि ये पॉइंट्स आपके थोड़े सी तो मदद कर ही देंगे। बाकी उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।